या तो इससे बाहर जाओ देश से नहीं तो रहना होगा तो बोलना पड़ेगा।
बात सुनोगे?
यहाँ पे रहना होगा तो बोलना पड़ेगा।
मेरा मन करेगा तो बोल दूँगा। अब आप लोग इतने सारे लोग घेर के मुझसे कहेंगे कि तुम जय श्री राम बोलो तो मैं नहीं बोलूँगा। इतने सारे लोग इतने
बाहर जा तो फिर क्या थी बीच में फंस रहे जा।
जय श्री राम क्यों नहीं बोलना बता।
नमस्कार, मैं nidhi ratan, आप देख रहे हैं नेशनल दस्तक। आज मैं बात करूँगी न्यू इंडिया की, उसी न्यू इंडिया की जिसमें भारत में हिंदू राष्ट्र की परिभाषा दी जाती है। उसी परिभाषा के तहत कल जंतर मंतर पे प्रोटेस्ट था और इस तरीके के प्रोटेस्ट को किस तरीके से आतंकवाद को भगवा का रूप देकर कैसे प्रचलन किया जाता है, कैसे प्रचार प्रसार किया जाता है और उसका इम्पैक्ट भारत की जनता पे क्या पड़ता है, ये आप बखूबी खुद ही देख लीजिए, ये वीडियो देखिए।
जय श्री राम बोल दे के बाद।
या तो इससे बाहर जाओ देश से नहीं तो रहना होगा तो बोलना पड़ेगा।
बात सुनोगे?
बोल दे यार।
यहाँ पे रहना होगा तो बोलना पड़ेगा।
बोल दे बोल दे के बाद।
सुनोगे ही नहीं।
बोल दे।
सुनोगे सुनोगे ही नहीं। सुनोगे? मेरी बात सुनिए। मेरा मन करेगा तो बोल दूँगा, लेकिन आप लोग मुझसे ज़बरदस्ती नहीं करेंगे।
हिंदुस्तान में रहना होगा तो बोलना पड़ेगा। बोलना पड़ेगा।
ज़बरदस्ती आप लोग मत बुलवाइए मुझसे।
यार मैं कह रहा हूँ मैं क्या बात
ज़बरदस्ती आप लोग मत बुलवाइए। अब आप लोग इतने सारे लोग घेर के मुझसे कहेंगे कि तुम जय श्री राम बोलो तो मैं नहीं बोलूँगा।
मेरी बात
लोग इतने सारे लोग इतने
फिर तू बाहर जा तो फिर क्या थी बीच में फंस रहे जा।
जय श्री राम क्यों नहीं बोलना बता।
इस वीडियो में नेशनल दस्तक के रिपोर्टर अनमोल प्रीतम है, किस तरीके से उनके साथ बदसलूकी की गई। सवाल ये नहीं बदसलूकी की गई, सवाल ये है जंतर मंतर पे ये प्रोटेस्ट हो रहा था संसद से मात्र एक किलोमीटर की दूरी पे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आवास से 20 मिनट की दूरी पे मुसलमानों के खिलाफ उनका कत्लेआम करने के नारेबाजी हो रही थी और इस पे हमारी media, main stream media, main stream तो नहीं कह सकते उनको, सो कॉल्ड सवर्ण जाति के जो पत्रकार हैं वो खामोश थे, इस पे हमारी सरकार खामोश थी, दिल्ली पुलिस प्रशासन व्यवस्था जो है हमारी वो खामोश थी। किस तरीके से मुसलमानों के खिलाफ नारेबाजी की जाती है, कैस किस तरीके से आतंकवाद को बढ़ावा दिया जाता है, हिंदू राष्ट्र के आड़ में किस तरीके से धार्मिक हादसे को बढ़ावा देते, धार्मिक कर्मकांड को किस तरीके से ज्वाला की तरह उसको भड़काया जाता है, लोगों के प्रति नफरती दंगे को लेकर किस तरीके से नारेबाजी की जाती है। ये देशभक्ति का नारा लगाते हैं, लेकिन इसके साथ ही इनकी देशभक्ति ये खुद ही देख लीजिए किस तरीके से मुसलमान मुस्लिम समाज को लेकर इनकी नफरती जातीय धार्मिक नफरत किस तरीके से हमारे सामने झलक कर आ रही है। इसके साथ ही बात यहाँ नहीं खत्म होती है, इसके साथ आप सोचिए कि जब अनमोल प्रीतम की, जबकि वो महज हिंदू धर्म से आते हैं, वो उनकी मॉब लिंचिंग हो सकती है, उनको जबरन जय श्री राम बुलवाया जाता है। तो सोचिए मुस्लिम समाज का यह क्या हश्र करते होंगे, मुस्लिम समाज के साथ ये क्या बदसलूकी करते होंगे। मुस्लिम समाज के लिए तो ये खुलेआम संसद के पास मात्र एक किलोमीटर की दूरी पे देश में इस तरीके का आतंकवाद को बढ़ावा दिया जाता है और इस पे हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया कोई एक्शन नहीं लेती है, इस पे खामोश रहती है। और इसके महज अगर कोई जर्नलिस्ट वहाँ पे खबर दिखाने की कोशिश करता है तो उसको मानसिक रूप से इतना प्रताड़ित किया जाता है, इतना उसको डिप्रेशन फील कराया जाता है और इतना मॉब लिंचिंग, उसकी मॉब लिंचिंग करने की कोशिश की जाती है कि वो सिर्फ उन लोगों से सवाल करता है कि आप इस तरीके से नारेबाजी क्यों कर रहे हैं, आखिर मुसलमान समाज से आप इतनी नफरत क्यों करते हैं, आखिर आप जातीय नफरत इतनी क्यों फैला रहे हैं, आप S T S C minority समाज के प्रति आपकी जो घृणा है आखिर इसकी क्या वजह है। सिर्फ पत्रकार ने इतना सा सवाल किया और उसके साथ इस तरीके की बदसलूकी हुई कि उसकी जान पे बात आ गई, उसके साथ उसको वहां से धक्के मारकर निकाला गया, उसके साथ धक्का मुक्की की गई और इस तरीके से उसको बोला गया कि इसको यहाँ से निकाला जाए, ये किसी एजेंडे पे काम करने आया। मैं उन पत्रकारों से, उन्हीं सो कॉल्ड प्रवक्ताओं से पूछना चाहूंगी कि आप लोग कौन सा बिना एजेंडे के काम कर रहे हैं, आप किस एजेंड बिना एजेंडे के क्या आप मुसलमानों का कत्लेआम करने की बात कह रहे थे? बिना किसी एजेंडे के आप S T S C minority के सिर्फ उसकी जाति के आधार पे जातीय भेदभाव करते हो, सिर्फ बिना एजेंडे के। आखिर इसके पीछे आपका क्या मकसद रहता है? आखिर आप लोग इस बात को सोचिए कि आप लोग किस एजेंडे की आड़ में भारत में किस तरीके का आतंकवाद को किस तरीके से बढ़ावा दे रहे हो, किस तरीके से इस देश में हिंदू राष्ट्र के नाम पे, किस तरीके से इस संस्कृति के नाम पे किस तरीके से बदतमीजी कर रहे हैं, किस तरीके से यहाँ पे पत्रकार सुरक्षित नहीं है, यहाँ पे बोलने वाला सुरक्षित नहीं है, यहाँ एक्टिविस्ट सुरक्षित नहीं है और बहन बेटियों की तो बात ही नहीं की जा सकती। अनमोल प्रीतम ने जिस तरीके से साहस और लगन के साथ पेशेंसफुल उन्होंने अपनी पत्रकारिता को जाहिर किया, किस तरीके से उन्होंने उन लोगों से लगातार पेशेंसफुल बात रखी अपनी और महज उसके साथ किस तरीके से बदतमीजी हो रही थी। इसके साथ ही मैं कहना चाहूंगी, अगर उस अनमोल प्रीतम की जगह अगर मैं होती तो मेरे साथ तो शायद चीरहरण भी हो सकता था, मेरे साथ तो शायद बदसलूकी हो सकती थी, जेंडर के आधार पे, जाति आधार पे और ना जाने किस किस आधार पे। और मेरी जगह कोई मोहम्मद फैजल होता, कोई अफजल होता और कोई मुस्लिम समुदाय से कोई पत्रकार या रिपोर्टर होता, उसकी तो मॉब लिंचिंग हो चुकी होती। शायद अनमोल प्रीतम इस वजह से बच गए क्योंकि वो महज हिंदू हैं, लेकिन उनको भी टॉर्चर कम नहीं किया। उनको टॉर्चर इसलिए किया गया क्योंकि उन्होंने जय श्री राम के नारे नहीं बोले, उन्होंने जय श्री राम की नारेबाजी नहीं की, उन्होंने परिभाषा नहीं दी कि वह हिंदू धर्म से आते हैं, उन्होंने गुणगान नहीं किया जय श्री राम को, उन्होंने गुणगान नहीं किया उस धर्म का जो इस समाज को गुलाम बनाने के लिए बरसों से जंजीरों का काम कर रहा है। उन्होंने गुणगान नहीं किया उस संस्कृति का जो यहाँ पे सिर्फ मानवता को मानव से दूर कर रही है। सिर्फ उन्होंने समर्थन किया संविधान का, उन्होंने समर्थन किया सिर्फ अधिक न्याय का, उन्होंने समर्थन किया जस्टिस का। इसके साथ ही उनके साथ क्या बदसलूकी हुई, उन्होंने ये काफ़ी वीडियो वायरल हो रहा है, ये आपने खुद देखा होगा। और इसके साथ में main stream main stream media की अगर बात करूं, इस पे हमारी मेन स्ट्रीम मीडिया क्या रोल निभाती है वो आप लोग देखिए। जैसे ही ये मुद्दा कल से ट्रेंड हो रहा है, हिंदू मुस्लिम मुद्दा, इस पे हमारे सो कॉल्ड सवर्ण पत्रकार खुलकर सामने आ रहे हैं। इस पे चाहे साक्षी जोशी हो, चाहे मनीषा पांडे हो, चाहे रोहिणी सिंह हो, चाहे अतुल चौरसिया हो, चाहे अजीत अंजुम या अभिषार शर्मा, विनोद कापरी या स्वाति चतुर्वेदी, ये तमाम जर्नलिस्ट की मैं बात करूं, सो कॉल्ड सवर्ण जर्नलिस्ट, ये सिर्फ हिंदू मुस्लिम मुद्दे पे सामने लिख रहे हैं, बोल रहे हैं और काफ़ी बढ़ चढ़कर चीज़ों का समर्थन कर रहे हैं। और इन्हीं को अगर नीट मुद्दे पे बोलने के लिए अगर बोला जाता, अगर इसी इन्हीं को S T S C minority के आरक्षण पे बोलने के लिए बोला जाता तो इनके मुंह पे टेप लग जाती। आखिर ये आप ये मत सोचिए कि ये अनमोल प्रीतम का समर्थन कर रहे हैं, बल्कि ये अनमोल प्रीतम की आड़ में धार्मिक दंगों को बढ़ावा दे रहे हैं। किस तरीके से हिंदू मुस्लिम का एंगल निकालकर ये अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने की कोशिश कर रहे हैं, किस तरीके से अनमोल प्रीतम की वीडियो के जरिए किस तरीके से आप वो अपने एजेंडे पे काम कर रहे हैं, किस तरीके से अगर उनको वाकई में S T S C minority और मुस्लिम समाज से वाकई में लगाव होता, वाकई में अगर पत्रकारिता को उनको उन, सिर्फ पत्रकारिता में उनकी सच्चाई होती तो वो विरोध करते उस चीज़ का कि संसद के मात्र एक किलोमीटर के दायरे में मुस्लिमों को कत्लेआम करने का ऐलान किया जा रहा है और इस पे हमारी मीडिया खामोश है। इस पे हमारी मीडिया ये तो लिख रही है कि अनमोल प्रीतम का हम समर्थन करते हैं, ये क्यों नहीं लिख रही है कि मुसलमानों को किस तरीके से वो कत्लेआम करने की कोशिश कर रहे हैं, आतंकवाद को बढ़ावा दे रहे हैं। और यही कोई मुस्लिम होता तो पाकिस्तानी, कोई सिख होता तो खालिस्तानी, और कोई दलित होता तो जातिवादी। तो इस पे हमारी जो भी ये जो जर्नलिस्ट हैं सो कॉल्ड सवर्ण, इस पे कोई बात नहीं करेगा। बात सिर्फ ट्रेंड में क्या चल रही है, सिर्फ अनमोल प्रीतम का आप समर्थन कीजिए। वो तो ठीक है, पत्रकार होने के नाते पत्रकार का समर्थन करना बनता है, लेकिन आपका सवाल ये होना चाहिए था सरकार से कि मुसलमान समाज हमारा इस देश का एक हिस्सा है, उसके प्रति जातीय धार्मिक नफरत लोग खुलेआम फैला रहे हैं और इस पे हमारी मीडिया, हमारी संसद खामोश है, संसद में बैठे मिनिस्टर खामोश है, हमारी केंद्रीय सरकार खामोश है, हमारी प्रशासन व्यवस्था खामोश है और इस पे हम कोई एक्शन नहीं लेते हैं और ट्विटर पर ट्रेंड करते हैं कि हिंदू मुस्लिम का एंगल बहुत ही ज़बरदस्त चल रहा है, क्योंकि इसमें मिर्ची आपके लिए मसाला है। आप मिर्ची मसाले की खबर छोड़कर आप अपने राइट्स पे बात कीजिए, कॉन्स्टिट्यूशन अधिकारों पे बात कीजिए, जस्टिस के लिए बात कीजिए कि इस खबर में आपके लिए जस्टिस क्या है। जस्टिस ये होना चाहिए कि मुसलमानों के विरोध में अगर कोई खुलेआम इस तरीके से बदसलूकी करता है, उनकी जान को लगातार चैलेंज कर रहा है कि उनका कत्लेआम होना चाहिए, लगातार मुसल, मुसलमान मुर्दाबाद, और कौन सी देशभक्ति का ये प्रतीक है कि आप एक समाज के, एक समुदाय के लोगों को दबाएं, एक समुदाय के लोगों को खुलेआम चुनौती दें कि हम तुम्हारा कत्लेआम कर देंगे। और इस पे, बल्कि इस पे बोलना चाहिए हमें कि सबको हमारा कॉन्स्टिट्यूशन राइट्स देता है, सबको अपने धर्म जाति आधार के अकॉर्डिंग रहने की स्वतंत्रता है, लेकिन इस पे ऐसा कुछ नहीं होगा और इस पे कुछ है भी नहीं। मुझे इस खबर में क्या दिलचस्प लगा कि इसमें जो सवाल थे ना, वो कोई भी मीडिया ना सरकार से करने को राजी है, ना ही पत्रकार सरकार से करने के लिए राजी हैं। इस पे हमारी पत्रकार कोई सवाल नहीं करेंगे क्योंकि उनको चाटुकारिता से फुर्सत नहीं है। वो सिर्फ देशभक्ति का रोना रोएंगे लेकिन अधिकारों की बात नहीं करेंगे। इसलिए आप लोग जातिवादी मीडिया क्या है और सही मीडिया कौन है आप लोगों के लिए, कौन आपके फेवर की बात करता है, कौन आपके विरोध में बात करता है, आप पर निर्भर करता है कि आप क्या चुनते हैं, लेकिन आपको क्या दिखाया जा रहा है आप पे निर्भर करता है कि आप कितना समझते हैं उस चीज़ को। धार्मिक दंगों से ऊपर उठी है, जातीय धर्मों से ऊपर उठी है, क्योंकि मुस्लिम समाज, मुस्लिम समुदाय भी हमारा इस देश का मजबूत हिस्सा है और उस हिस्से के प्रति हमें धार्मिक नफरत नहीं देखनी है और ना ही फैलाने देना है किसी को। और जो चुन चुनिंदा कुछ लोग जो परिभाषा देते हैं हिंदू राष्ट्र की, मुसलमानों का विरोध करते हैं, उनके खिलाफ हमें बोलना चाहिए, लिखना चाहिए, क्योंकि वही ये लोग हैं जो आज मुस्लिमों का विरोध कर रहे हैं। मुस्लिमों का विरोध करने के बाद वो S T S C minority के अधिकारों का किस तरीके से कत्लेआम करेंगे, इसका अंदाजा नहीं लगा सकते। इसलिए आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया इन सब चीज़ों को लेके, हिंदू मुस्लिम के एंगल को छोड़िए और क्या आपके लिए सही खबर है उस पर आप लोग अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें। धन्यवाद।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।